नवश्कार स्टेज न्यूज आईटी में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ आर्थी सिर्वे आईए अब बढ़ते हैं खबरों की ओर शोभा उज़ा का बयान मुख्यमंत्री कमलाजी और साधू जी का अभार व्यक्त करती हूँ महिला अत्याचार 15 साल की सरकार में हो रहा महिला को ताकत देनों और समवेदनशील काम करने का मेरा उद्देश रहेगा आने वाले समय महिला अत्याचार में कमी आएगी महिला सशक्त करने के लिए कालिक्रम लाएंगे महिला सशक्त करना मेरे लिए चुनाओती है मिला है दुनों को दिल से धन्यवार देती हूँ कि जुनों ने मुझे ये अफसर दिया जहां मैं प्रदेश की महिलाओं की स्तिती की और काम कर सकूं महिला सशक्तिकरंट के काम कर से हुए को साथ ही जो महिला अत्याचार के लिए मध्यप्रदेश नमबर एक पिछले 15 साल की सरकार में रहा है अब एक साल उद्देश रहेगा इस पत्पे रहते हुए और साथ ही मैं कहूंगी कि प्रदेश की कोई भी हमारी बहन हमारी बेटी किसी भी अत्याचार के खिलाफ चुक ना बैठे वो अपने आवाज बुलंद करें उनकी आवाज को सुनने के लिए हम हैं उनकी लड़ाई लड़ने के ल हरो ए एक उस व्यक्ति को दंड देंगे जो हमारी बहनों या बेटियों को कहीं भी कोई भी पक्षा आपके साथ मैं हूँ आरती सिर्वे आईए अब बढ़ते हैं खबरों की वर नरसिंपुर आज़ादी के इतने सालों बाद भी दूर दरास के ग्रामीन आज भी मूलबू से विधाओं से कितने दूर इस बात का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि नरसिंपुर की जनपत पंशायत गोटे गाउं से 18 किलो मीटर दूर जामुन पानी गाउं में न कि जाते ने इनको शाथ में लेखे जाना पर सा इन आना पर सकता है कि यहां आगनवाडी हो जा या है स्कूल भी खुल जात चोटा इस कूल तो उनको आने जाने ने भी निक्रत नहीं होगी और यहां कम से कम छोटे बच्चों को आंगनबाडी का राम मिनने की लिए ना आगन माली खेंड रहे हैं, ना स्कूल जाने के लिए रास्ता, पाच क्लिए मुटर दूर से बच्चे पढ़ने आते हैं, और वहाँ पुकुसड बच्चे भी हैं। नर्सिंगपुर से बेरो रबाट।